हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को नमस्कार। हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हमने OPENCAST WORKING MCQ PART 15 video लेकर आ रहे हैं। ये वीडियो आपने लास्ट एंड तक जरूर देखिएगा। और इसमें मैंने एक क्वेश्चन छोड़ा हुआ है, उसका आंसर अपने कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मैंने जितना भी स्टॉक्स वीडियो दिया हूँ या कोई भी कमेंट करने के लिए आपको बताया बोला हूँ, आप सभी ने अच्छा रिस्पॉन्स किया है, मुझे फ़ोन में बताए हैं, कमेंट करके बताए हैं, ये मुझे अच्छा लगा। और ये जो 15 का एमसीक्यू जो हम बनाए हुए हैं, देर ना करते हुए ये पहले क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या बता रहा है? No person shall be so appointed unless he is dash years of age and has not less than dash years experience in working of a mine. इसमें ये पूछ रहा है कोई भी व्यक्ति जब माइंस में काम करता है उसके पास कितना एज होना चाहिए और कितना एक्सपीरियंस होना चाहिए। कोई भी व्यक्ति को अगर माइंस में काम करना होता है तब उसका एज 21 होना चाहिए और थ्री एक्सपीरियंस, थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए। जैसे कि कोई व्यक्ति एक माइनिंग मेट का एग्जाम अगर देता है तो उसका एज 21 होना चाहिए, 3 इयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए। कॉम्पिटेंट पर्सन भी कोई भी अगर अपॉइंटमेंट होता है तब उसका एज 21 होना चाहिए और वर्किंग एक्सपीरियंस 3 इयर्स का होना चाहिए। Question number 2, question number 2 का आंसर क्या है? How to precaution against fire in an open cast mines, choose the correct answer. इसमें यह पूछ रहे हैं अगर कोई भी किसी भी कारण से जब ओपन कास्ट माइंस में खदानों में आग लग जाता है तो वो आग से आप बचने के लिए क्या क्या प्रिकॉशन लीजिएगा। तो इसका आंसर ऑप्शन क्या है? ऑप्शन सी है, ए एंड बी है। इसमें यह बता रहा है कि आपका माइंस में जब भी मेंटेनेंस होता है, जब ऑयल फिलिंग किया जाता है, उसमें जो ग्रीस वगैरह रहता है, ऑयल जब रखा जाता है, उसको रेगुलरली आपको क्लीन करना चाहिए। जिस जिस जगह पे आपने ये सब देखते हैं, अब बेसिकली ये जहाँ पर स्टोरेज किया जाता है, मेंटेनेंस का इक्विपमेंट्स जहाँ पर रखा जाता है, उस जगह में ये ज़्यादातर आग लगने का चांसेस रहता है, इसीलिए आपको वहाँ पर रेगुलरली आपको क्लीन करना है। ठीक है, ये इसका आंसर ऑप्शन ए और बी दोनों है। तो आइए क्वेश्चन नंबर 3 को डिस्कस करते हैं। Question number 3, which type of extinguisher shall not be used for the fighting electrical fires? इसमें ये पूछ रहे किस टाइप का फायर एक्सटिंग्विशर आपने इलेक्ट्रिकल ये मैं आपको अगर इलेक्ट्रिकल के दौरान से अगर किस कहीं पे भी आग, आग लगा हुआ है तो उस टाइम आपको किस टाइप का फायर एक्सटिंग्विशर यूज नहीं करना है। इसमें आंसर क्या है? ऑप्शन ए, फोम टाइप का फायर एक्सटिंग्विशर आपको यूज नहीं करना है। A competent person shall check every fire extinguisher once at least in every every dash month. Question number four में ये पूछ रहे हैं एक कॉम्पिटेंट पर्सन फायर एक्सटिंग्विशर को एटलीस्ट कितना दिन में एक बार वो चेक करेगा। इसका आंसर है ऑप्शन बी, थ्री मंथ्स में एक बार कोई भी एक कॉम्पिटेंट पर्सन फायर एक्सटिंग्विशर को चेक करेगा। Question number five, function of management. Sir management का क्या फंक्शन रहता है? जैसे आप सभी ने कहते हैं कि वो मैनेजमेंट समझेगा, मैनेजमेंट का क्या फंक्शन रहता है? तो इसका आंसर है ऑल ऑफ this. Planning रहता है, ऑर्गेनाइजिंग रहता है, स्टाफिंग रहता है, डायरेक्टिंग रहता है, कंट्रोलिंग रहता है। इसके ऊपर मैंने एक वीडियो, इसका एडिटिंग चल रही है, ये भी वीडियो आपके लिए अच्छा रहेगा, ये वन वीक के अंदर में आ जाएगा। तो ये फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट का क्या क्या फंक्शन रहता है, ये है ऑल ऑफ द अबव, ये सारे के सारे आता है। Question number six, a welfare officer experience on handling labour problem in any industrial undertaking for at least dash of dash of dash years of sorry a welfare officer experience on handling labour problem in any industrial undertaking for the at least dash years. एक वेलफेयर ऑफिसर का वेलफेयर ऑफिसर का एक्सपीरियंस एक इंडस्ट्रियल में जो लेबर का प्रॉब्लम को सॉल्व करने का जो एक्सपीरियंस रहता है एक इंडस्ट्रियल में कितना दिन का एक वेलफेयर ऑफिसर का एक्सपीरियंस होना चाहिए? इसका आंसर है ऑप्शन बी, थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए। एक वेलफेयर ऑफिसर को एक्सपीरियंस थ्री इयर्स का होना चाहिए। और लेबर का जब इंडस्ट्री में जब लेबर का प्रॉब्लम रहता है वो सबको क्लियर करने के लिए और उनका जो भी प्रॉब्लम्स होता है वो सबको सॉर्ट आउट करने के लिए सब थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस होना जरूरी है। Question number seven, pneumoconiosis disease is source of the dust. Pneumoconiosis disease जो होता है वो कौन सा डस्ट से उत्पन्न होता है? इसका आंसर है ऑप्शन ए, कोल डस्ट से ये उत्पन्न होता है।
Question number eight, which of the following term is not used to describe a geological fault. इनमें से कौन सा पॉइंट जो है वो जियोलॉजिकल का फॉल्ट में वो यूज नहीं होता है? इसका आंसर है A, gradient. Question number nine, in an open cast mines there was a serious accident which turned into fatal due to reversal of dumper. What could be possible cause of accident? OPENCAST MINES में किसी भी कारण से एक सीरियस एक्सीडेंट हुआ है जो कि रिवर्स के टाइम में डंपर से कोई एक व्यक्ति का उसका रिवर्सल के पीछे से आ जाने का वजह से अगर उसका फटल हो जाता है तब उसका क्या-क्या कारण हो सकता है कि किस तरह से उसका एक्सीडेंट हुआ होगा, जैसे कि इमेजिन करता है, क्या-क्या इमेजिन करता है सब, और इसका आंसर क्या होता है? Answer all, all of this. इसमें क्या-क्या पॉइंट दिया हुआ है ये हम डिस्कस करते हैं। Moving dumper, dumper in a backward movement without proper audio visual alarm. जब डंपर जब बैक करता है तब वो उसका ऑडियो विजुअल अलार्म शायद नहीं काम कर रहा होगा उस टाइम, ताकि जो उसको पीछे में जो पर्सन है वो पर्सन था उसको सुनाई नहीं दिया है, इसलिए इंसिडेंट शायद हो सकता है। अलाउड फॉर अनऑथराइज पर्सन, हो सकता है कि वो जो ड्राइवर ना चलाता हो किसी अनऑथराइज पर्सन को, किसी हेल्पर को डंपर चलाने के लिए दे दिए हो, ये भी कारण हो सकता है। Clear not visibility from the operators cabin, उनको अच्छा से क्लियर विजिबिलिटी क्लियर ना दिखाई देने के कारण से भी हो सकता है कि इंसिडेंट हो सकता है। लैक ऑफ सुपरविजन, सुपरविजन का अभाव के कारण से ये इंसिडेंट हो सकता है, वो इमेजिन कर सकता है। तो इसका और भी पॉइंट है, लेकिन मैंने ये चार पॉइंट लिया हुआ है। बेसिकली ओपन कास्ट माइंस में जो रिवर्स के टाइम में डंपर से जो फटल एक्सीडेंट होता है, बेसिकली यही कारण सब रहता है। Question number ten, which type of ambulance is ambulance having all facilities of operation theatre for life saving surgery and occupied by a doctor and nurse? इस क्वेश्चन में ये पूछ रहा है एक, एक किस टाइप का एम्बुलेंस रहता है जो उसमें कि हर तरह का फैसिलिटी रहता है, जैसे कि ऑपरेशन ऑपरेशन थिएटर रहता है और सर्जरी भी उस वहाँ पर हो सकता है, वहाँ पर डॉक्टर और नर्स भी वहाँ पर मौजूद मौजूद रहते हैं। वो कौन सा टाइप का एम्बुलेंस होता है? आंसर है ऑप्शन सी, सी टाइप का एम्बुलेंस में ये सब फैसिलिटीज रहता है।
As a manager what precaution have to taken during blasting near public road. एक मैनेजर क्या क्या प्रिकॉशन ले सकता है जबकि उनका जो ब्लास्टिंग का ये में ब्लास्टिंग जहाँ पर वो लोग करते हैं उनका नज़दीक में पब्लिक रोड जब आता है तब एक मैनेजर क्या क्या प्रिकॉशन लेंगे। उनका लीज एरिया के अंदर में अगर उसका उनका पब्लिक रोड आता है तब एक मैनेजर क्या प्रिकॉशन लेंगे। आंसर क्या है? E, all of this. Taking shelter, B DGMS permission, ground vibration study, follow SOP. हाँ, एक मैनेजर क्या क्या लेना होगा वो डीजीएमएस से डीजीएमएस से परमिशन ले लेंगे और सबको टेकिंग शेल्टर का व्यवस्था करेंगे। एसओपी का जो ब्लास्टिंग का एसओपी होता है वो एसओपी को फॉलो करने के लिए सबको बोलेंगे। ग्राउंड वाइब्रेशन का स्टडी करेंगे कि ज़्यादा ग्राउंड वाइब्रेशन होने से नज़दीक में जो पब्लिक रोड या जो बिल्डिंग्स वगैरह रहता है वो सब डैमेज होने का चांसेस रहता है। इसीलिए ये सबको एक मैनेजर को देखना होता है। Question number 12, as a manager of a mine how can you improve the performance and cost control of your mine. इसमें यह पूछ रहे हैं एज ए मैनेजर, अगर आपका माइंस में एक आप एक मैनेजर हैं, वहाँ पर आपका माइंस में क्या क्या आप इम्प्रूव करेंगे और वो आपको कैसे आपका परफॉर्मेंस रहेगा और कॉस्ट कंट्रोल के लिए आपका माइंस आप क्या करेंगे। तो इसका आंसर क्या क्या है? ऑप्शन डी है, A and C. And C C क्या, ए एंड सी क्या बता रहा है? Suitable work environment with proper facilities, proper utilization of all resource with safety. एक मैनेजर का क्या क्या काम रहेगा, वहाँ पे एक अच्छा वर्क कल्चर का एनवायरनमेंट वहाँ पर वो करेंगे, सबको आज जितना कंपनी का रूल के हिसाब से जितना फैसिलिटीज़ देना चाहिए फैसिलिटीज़ देंगे, और वहाँ पे जो जितना भी काम होता है वो सेफ्टी के दौरान ही सब काम होगा। सेफ्टी के लिए जितने भी उनका काम मतलब क्राइटेरिया रहेगा उसको फुलफिल कराएँगे। Question number 13, what precaution you will take if there is heavy rainfall in mines. ये क्वेश्चन ये बता रहा है कि हैवी रेनफॉल होने से, ज़्यादा बारिश होने के कारण में आपका माइंस में आपने क्या प्रिकॉशन लीजिएगा। आंसर है ऑप्शन डी, Search should be close, mining operation should be continuing, machine should be shifted to safe place. ये आप सभी को पता है। और भी कारण, बहुत सारा कारण है जो माइंस में हैवी रेन होता है। क्या करना बेसिकली क्या क्या मैंने ये थ्री पॉइंट्स दिया हूँ, और भी पॉइंट्स इसमें ऐड कर सकते हैं। पॉइंट्स क्या होगा कि जब ज़्यादा बारिश होने के कारण से बाहर का पानी माइंस में, माइंस के अंदर में न आने के लिए वहाँ पर माइंस के चारों तरफ से ग्राउंड लाइन ड्रेन खोदा जाएगा, ताकि बाहर का पानी अंदर माइंस के अंदर में वो ना आ पाए। और वहाँ पर जो हम लोगों का हॉल रोड रहता है वो हॉल रोड को अच्छा से ड्रेनेज सिस्टम अच्छा करना होगा ताकि माइंस का काम बंद ना हो। और वहाँ पर जो डंप रहता है वो डंप में भी अच्छा से ड्रेनेज सिस्टम करना होगा, और ताकि डंप में कुछ इंसिडेंट ना हो। और भी बहुत सारे पॉइंट्स है इसके बारे में एक हम डिस्कस करेंगे, इसके भी ऊपर भी एक वीडियो बनाएंगे। तो बेसिकली ये सब पॉइंट्स आता है। इसका आंसर है option D. Question number 14, what is piezometer? Piezometer क्या है? पीजोमीटर कहाँ पे यूज होता है? तो इसका आंसर ऑप्शन ए है, it is a device for measuring liquid pressure. जहाँ पर लिक्विड टाइप का रहता है वहाँ पर इसका पीजोमीटर को मापा जाता है। जैसे कि पानी, जो पानी पीजोमीटर को माइंस के अंदर में कितना पानी रहता है उसको भी पीजोमीटर के दौरान से माप सकते हैं। इसका आंसर है option A. Question number 15, what is vibrometer? Vibrometer क्या है? इसका आंसर है option D, it is an instrument for measuring ground vibration whenever blasting take place. जिस प्लेस में हम लोग ब्लास्टिंग करते हैं वहाँ पर वाइब्रेशन को ये मेजर करता है, ये इंस्ट्रूमेंट जो है मेजर करता है, उसी को हम लोग वाइब्रोमीटर कहते हैं। Question number 16, which of the following is the dumping safety? Dump में क्या क्या सेफ्टी देखेंगे और किस, ये किसको फॉलो करेंगे? इसका आंसर है option E, all of the above. While entering the dump reduce speed, जब डंप में डंपर जाता है तब वहाँ का, वहाँ पे स्पीड लिमिट कम करना चाहिए। After dumping the material ensure that the dump body is no down position and the brake is release. Dump करने, डंप, डंपिंग करने के जो मटेरियल को डंप करने के बाद उनका वो जो डंपर का बॉडी जो डाला बोला जाता है उसको वो डाउन करेंगे, तब जाके वो आगे जाएंगे।
Stay at a safe distance from the edge of the dump and do not strike the berm. और वो क्या मेंटेन करेंगे, वो डंप का एज तक नहीं जाएंगे, वो इन डंप करेंगे, आउट डंप नहीं करेंगे। इन डंप करने से अच्छा रहेगा क्योंकि कोई भी इंसिडेंट होने का चांसेस नहीं रहता है। अगर एज मतलब आउट डंप करेगा तो डंप अगर धंस जाएगा तो फिर डंपर नीचे चला जाएगा, तो वहाँ पे फाटल एक्सीडेंट होने का चांसेस रहता है। इसीलिए एज में जाकर डंप नहीं करना है, वो इन डंप करना चाहिए। When reversing dumper make sure eye is clear of personal obstruction. जब वो रिवर्सिंग करता है डंपर तब उनको अच्छा से क्लियर दिखाई देना चाहिए, उन जो विजिबिलिटी अच्छा होना चाहिए। ये सारे के सारे सेफ्टी वो फॉलो करना चाहिए। Question number 17, full form of the DHP. DHP का फुल फॉर्म क्या होता है? डीप होल ब्लास्टिंग। इसका आंसर ऑप्शन बी है। जैसे कि मैंने वीडियो का स्टार्टिंग स्टार्ट करने से पहले मैं बोला था कि एक क्वेश्चन मैं छोड़ा हूँ हुआ हूँ, उसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो क्वेश्चन क्या है? Minimum qualification of person for appointment as a safety officer of a mine with an average monthly production of 13,000 tons. इसमें ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं जहाँ पर जिस माइंस में 13,000 का प्रोडक्शन होता है मंथली, तो अब वहाँ पर जो सेफ्टी ऑफिसर अपॉइंटमेंट होते हैं तो उनका मिनिमम क्वालिफिकेशन कितना होना चाहिए। ये आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इसका आंसर जो हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। Question number 19, cycle time of shovel does not depend on. इनमें से कौन सा पॉइंट है जो शोवेल का साइकिल टाइम में डिपेंड नहीं आता है? इसका आंसर है option C, bucket fill factor. ये जो है साइकिलिंग टाइम में ये नहीं आएगा, स्विंग एंगल वो आएगा, ऑपरेटर्स का स्किल आना चाहिए, ठीक है, ये जो ये है नहीं आएगा। Question number 20, which type of accidents at open cast mines? Open cast mines में बेसिकली किस टाइप का एक्सीडेंट को मेंशन किया गया है? इसका आंसर है option E, fatal accident, serious accident, reportable accident, minor accident. ये सारे के सारे ओपन कास्ट माइंस में माइनिंग लेजिस्लेशन में ये मेंशन किया गया है। Thank you दोस्तों, आज का वीडियो को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। धन्यवाद।